good morning students, today we will learn living things and non-living things the things which have life in them are called living things and the things which don't have life in them are called non living thing,ok जिन में लाइफ होती है उसे living things बोलते हैं जिसमें लाइफ नहीं होती है उसे non living things बोलते हैं for example plants butterfly lion इन में life है ठीक है so they are called living things lion plants animals यह सब क्या है living things है because they have life in them okay frog zebra fish they all are living things because they have life in them इन में life होती है जो tree होते है पेड़ पौधे वह भी living things है क्योंकि उन में life होती है and the things which don't have life in them are called non living things जिसमें life नहीं होती उन्हें non living things कहते हैं for example table cycle car socks अपनी जो toy doll रहती है है न यह सभी non living things है these all are non living things क्योंकि इन में life नहीं रहती है अब हमें living और non living thing में difference पढ़ना है difference क्या होता है देखो living things breathe means living things जो है वो सास लेती है animals बच्चे plants यह सब living things है यह breathe करते हैं breathe करते हैं न सास लेते हैं air की यह परती है living things breathe जबकि non living things होते हैं जो वो breathe नहीं करते हैं non living things don't breathe okay second living things move means living things move करते हैं one place to other place अगर उनको भूक लगी है animals को भूक लगी है birds को भूक लगी है तो वो खाना खाने के लिए या और अपने घर जाने के लिए एक जगह से दूसरी जगह move करते हैं living things move जो plants होते हैं plants भी move करते हैं जिए plants होते हैं वो sunlight की तरफ बहुँ सारे plants sunlight की तरफ move करते हैं उनको sunlight की जरत पड़ती है यसलिए sunlight की तरफ move करते हैs plants पुछ पिचर प्लान्टि होते हैं, जोegeं तेमा प्लाइट प्लाइट ति तो उनकी दालबत प्लाइट को और प्लाईंट अमकहें प्लाइट तो यूणीडान प्लांट को अनकी ना數ल में 97 यूट बट, non-living things don't move, not living things कुछ move करते ही क्या, जैसे अपनी chair है, chair move करेगी क्या, नहीं करेगी, table move नहीं करेगा, so non-living things don't move, living things need food, नेक्स्ट है जो नेवी लिविंग थिंग्स है उनको फूड की जुरत पड़ती है हम भूके हैं तो हमको खाने की जुरत पड़ेगी लिविंग थिंग्स नीड फूड जो प्लांस होते हैं वो अपना फूड खुद बनाते हैं प्लांस सनलाइट में एयर और वाटर से खुद अपना फूड बनाते हैं जबकि non living things को फूड की जरत नहीं पड़ती केबल चेयर को खाने की कभी रत पड़ेगी कैं नहीं पड़ेगी जबकि लायन है लायन को भूख लगती है वो दूसरे एनिमल को खाता है कुछ एनिमल्स है जो प्लांस काते हैं लों के लांट्स हरभी वरस प्लांन बोलते हैं और प्लांस और ड्रीट अपना खाना बनाते हैं ओ लिविंग फिंग्स नीद फूड बट नॉलिविंग फिंग्स डॉंट नीड फूड की ज़रत नहीं पड़ती हैं एक सिखुनिउत मत करों बिखुन करते हैं पहले चोटे रहते हैं पिन वो बड़े होते जाते हैं living things लिए चोटे रहती है लहीं लॲुट होते हैं और ऋटी हो जाती है प्लाइट बड़ी हो जाती है खॉटा मॉट ठीनिख ग्रों और burgार बड़ी होजाती लिविंग इमोशन होता है अगर बच्चा रोने लग जाएगा अना दुखी हो जाता है ऐसी बच्चों को अच्छा खेलने कुमिलेगा बहुत ज्यादा खूश हो जाते हैं तो लिविंग इमोशन होते हैं वो खूश हो नहीं होते हैं, वो कभी खुश नहीं होते हैं, कभी दुखी नहीं होते हैं, next difference is that living things reproduce, means living things है, they give birth to their younger ones, छोटे बच्चो को birth देते हैं, जन्र देते हैं, एक cat की kitten हो जाती है, है ना, जो doggy रहती है, doggy भी उपने छोटे छोटे बच्चो को birth देती हैं, फिर बच्चे बड़े हो जाते हैं, सो living thing reproduce but non living thing reproduce नहीं करते हैं non living things के छोटे बच्चे होते हैं क्या नहीं होते हैं plants living thing है plants भी seeds से फिर बड़े होते हैं फिर उनमें seed आते हैं फिर बड़े हो जाते हैं so plants also reproduce but non living things don't reproduce so good luck children आपको यह पूरा living things and non living things पढ़ना है little flower school students all of you best of luck this video ko again again the whole look this video watch this video again and again and write down the definition of living things non living things write examples of living and non living things and difference between them best of luck